Hello friends, welcome to my YouTube channel Devender math classes. देखिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 13 देखेंगे। Find the sum of the first 15 multiples of 8। हमें क्या करना है, सम फाइंड आउट करना है फर्स्ट 15 मल्टीपल का। किसके मल्टीपल हैं, 8 के। ठीक है, 8 के मल्टीपल लेने हैं तो एक तो 8 खुद हो गया भाई, 8 एक कितना हो गया 16। 8 के मल्टीपल लिखे आप, 8 की टेबल में 16 आएगा, 24 आएगा, अप टू सो ऑन, ऐसे चलता रहेगा। ठीक है, ऐसे जैसे ये कितने लिख दिए हमने, 3 1 2 3, ऐसे करके कितने हैं, 15 मल्टीपल हैं ये। ठीक है, 8 के, उनका करना है अपने को सम। यानी कि यहाँ पे देखें तो ए की वैल्यू कितनी है, 8 है। डी की अगर बात करें तो 16 माइनस एट कितना आ जाएगा, 8। हमें क्या फाइंड आउट करना है, sum of S of 15, sum of 15 multiples का, है ना। तो यहाँ पे देखें तो 15 बाई 2, भाई फॉर्मूला क्या होता है एस एन का, एस एन होता है n by two, two A plus N minus one into D, यही होता है। अब यहाँ पे वैल्यू रख दें, हमें 15 मल्टीपल का चाहिए तो एन का काम 15 करेगा, 2 इंटू ए कितना 8 plus 15 minus one into D कितना है अपना 8 है। ठीक है, अब सोल्व करें इसको, 15 बाई टू ये कितना हो गया 16 प्लस यहाँ कितना बचा 14, 14 को 8 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 112 आएगा भाई, क्लियर है। तो यहाँ कितना हो जाएगा आपका 15 बाई टू इंटू ये हो जाएगा 128। ठीक है, 2 से कैंसिल करें, दो छिक बारह और दो चौक आठ। अब इसको देखें तो पंद्रह चौकी साठ, छः पंद्रह छिक्की नब्बे और छः छियानवे, नौ सौ साठ। ठीक है, 960 क्या आ गया, सम आ गया 15, फर्स्ट 15 मल्टीपल किसके, 8 के। ठीक है भाई, ये था आपका क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन नंबर 14 देखते हैं अब इसका। Find the sum of the odd numbers between 0 and 50। अपने को सम निकालना है ओड नंबर्स का जो किसके बीच है, में है 0 और 50 के बीच में। तो 0 और 50 के बीच में ओड नंबर की बात हो रही है तो क्या क्या होंगे भाई, 1 हो जाएगा, फिर क्या आएगा 3 आएगा, 5 आएगा, अप टू सो ऑन, और लास्ट में देखें तो कितना आ जाएगा ओड नंबर 49। ठीक है, क्लियर है। अब हमें क्या करना है, इनका सम फाइंड आउट करना है। ये जो ओड नंबर हैं इनका सम फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले तो हमें पता होना चाहिए कि इसमें नंबर ऑफ टर्म्स कितनी है, है ना, फिर हम सम फाइंड आउट करेंगे। <clears throat> यहाँ पे देखें तो ए की वैल्यू कितनी है अपनी 1, डी की अगर बात करें तो 3 माइनस वन टू, सब में टू टू का गैप आएगा, कॉमन डिफरेंस क्या हो जाएगा टू। और ये जो टर्म है ये क्या है, लास्ट टर्म है या बोल सकते हैं आप एनएथ टर्म है। ए एन की वैल्यू कितनी है यहाँ 49। क्लियर। सबसे पहले हम क्या फाइंड आउट कर रहे हैं कि ये जैसे वन टू थ्री ऐसे काउंट करें तो ये कितनी टर्म्स आई, ठीक है। अब यहाँ पे ए एन होता क्या है भाई, A plus N minus one into D is equal to forty nine. A की वैल्यू कितनी one plus N find out कर रहे हैं, डी की वैल्यू कितनी two is equal to forty nine. यहाँ पे देखें तो N minus one into two, ये वन इधर आएगा भाई, माइनस में हो जाएगा। अब यहाँ पे देखें N minus one into two is equal to forty eight. अब टू यहाँ क्या है मल्टीप्लाई में है तो इधर किस में आ जाएगा डिवाइड में, तो यहाँ कितना आ गया ट्वेंटी फोर। तो एन की वैल्यू ट्वेंटी फोर प्लस वन यानी कितना आ गया ट्वेंटी फाइव। इसका मतलब क्या हुआ कि कितनी नंबर ऑफ टर्म है ये ऐसे काउंट करेंगे तो ये जो फोर्टी नाइन है आया है ये पच्चीसवें नंबर पे आया है, ठीक है भाई, ट्वेंटी फिफ्थ टर्म है ये, हम ऐसे बोल सकते हैं। अब अपने को क्या करना है, इनका सम फाइंड आउट करना है, तो यानी कि सम का फॉर्मूला क्या होता है, S N, N by two, two A plus N minus one into D, ठीक है भाई। यहाँ पे अगर देखें तो आप फॉर्मूला जो है ए प्लस एल का भी लगा सकते थे, ठीक है, N by two A plus L, answer same आएगा क्योंकि अपने पास लास्ट टर्म है ना यहाँ। अब ये लगा लिया तो इससे देख लेंगे, कोई बात नहीं, आंसर तो सेम ही आना है। एन की वैल्यू 25, यानी कि सम निकालना है अपने को 25 टर्म का, 25 बाई टू, 25 कौन सी जो ये ओड हुई, ओड नंबर है 0 से 50 के बीच में, है ना। अब टू ए, ए कितनी है भाई value one plus 25 minus one into D, D कितना है अपना टू। अब इसको सोल्व कर दें, 25 बाई टू, यहाँ क्या टू बन गया प्लस यहाँ 24 बन गया, 48 आ जाएगा, तो ये कितना हो गया 50 हो गया भाई, ठीक है। दो से ये कितना 25 आ गया और 25 25 कितना होता है 625। तो आपका सम ऑफ ये ओड नंबर ऑफ कितना आ गया, ओड नंबर्स बिटवीन 0 से 50 के बीच में सम कितना आ गया 625। ओके फ्रेंड्स, ये था आपका क्वेश्चन नंबर 14। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो समझ आई है तो मेरी मेहनत को देख के प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें अगर आपने नहीं किया है तो, और अपने फ्रेंड सर्कल में भी जरूर बताएं। Thanks for watching my video.